भाई नीम के सुन ले तो बुझायल कि तीता तीता सब चीज है कि नहीं, लेकिन इकर जे तीतापन है भाई इकरे में दवाई है। तो चलो देखक कि नीम के रोरे कौन माटी में लगाब, कौन जलवायु में लगाब। इकर लगिन जलवायु चाहिए शुष्क जलवायु और कम बरसात वाला जो ठाव है, उसर या की परती भूई है, बलोई माटी है चाहे दोमट माटी है, इस सब में इकर पौधा बढ़ जायल और गछ बनेल। इकर उन्नत प्रभेद में है क्राइडा हैदराबाद बटले विकसित करल गेलक किस्म सी आर आई आठ। बिहिन दर है एक हजार एक सौ पौधा प्रति हेक्टर और बिहिन के लगाए कर बेरा। इको ध्यान से देखो, बिहिन लगाए कर बेरा में बिहिन कर जीवन क्षमता एक से दस दिन तक होयल। सेहे लगिन फर जमा करे कर पाँच से छः दिन कर भीतरे इके बुन देख चाहिए। बिहिन एक हफ्ता में अकवायक लागेल जे कि अठारह से बीस दिन में पूरा हो जाए। अकवाल पाछे एक महीना बादे पॉलीथीन पाकिट में रोप देख चाहिए। फिर एक महीना बादे जुलाई या कि अगस्त में आगे से तैयार खेत में इके रोप देख चाहिए। अब इतना तैयारी करल बादे इके लगाए कर दूरी कितना है, इके लगाए लगिन दूरी रहे चाहिए तीन मीटर से तीन मीटर। अब इकरो में माइंद और उर्वरक देख है। इकर में उर्वरक है एन पी के जेकर अनुपात है पाँच सौ अनुपात पाँच सौ अनुपात पाँच सौ। इतना अनुपात में प्रति गछ लगाए बेरा इके डाले चाहिए। अब पटायक है रोपे कर पहिल बछर में पटाले गछ बेस से बढ़ेल, तोड़े और कोड़े। छह बछर बादे जैसन जरूरत रहे इके काटते रहू। इकर उपयोगी भाग फूल, बीजा, छाल और इकर कोपल, ई सब उपयोगी भाग है। चालीस से पचास किलोग्राम फर प्रति गज से पाँच बरिस बादे रोरे के भेटाए जाई। इकर उपयोग इकर उपयोग होयल कुष्ठ चर्म रोग में, रक्त शोध करेक में, कफ और पित्त के शांत करेक में, फोड़ा फुसरी यदि हो जाए चाहे कि घाव हो जाए तो उकर रोगाणु कर आक्रमण के रोके में, पिलवा नाशक बनाए में, बुखार यदि हो जाए और सिफिलिस हो जाए तो उकरो में इकर प्रयोग होयल। देखो नीम कर उपयोग बहुत बढ़िया है। तो झटझट इकर पौधा के रोप के और इकर उपयोग करूँ।